नमस्कार दोस्तों, मैं Rama Shankar Dimri tulika_darshan channel में आपका स्वागत करता हूं। और आज हम एक ऐसी नोटिफिकेशन की बात कर रहे हैं जो आपकी एल टी भर्ती के संबंध में है और ये एक पत्र आज जारी किया गया है। तो इस पत्र को पढ़ते हैं। प्रेषक हैं इसके प्रेम सिंह राणा, अनुसचिव उत्तराखंड शासन, सेवा में सचिव उत्तराखंड अधीनस्थ सेवा चयन आयोग। ठीक है, अब माध्यमिक शिक्षा अनुभाग एक से है ये और देहरादून दिनांक 5 मार्च 2024 इसमें तिथि लिखी हुई है। अब देखिए इसका जो विषय है, माध्यमिक शिक्षा के विभाग के अंतर्गत सहायक अध्यापक एलटी के पदों पर सीधी भर्ती परीक्षा के संबंध में। ठीक है, तो यहाँ पर ये एलटी के पदों पर जो सीधी भर्ती होनी है उसकी परीक्षा के ये संबंध में ये लेटर जारी किया गया है। अब इस लेटर में लिखा गया है, महोदय उपरोक्त विषय के संबंध में अवगत कराना है कि माध्यमिक शिक्षा विभाग के अंतर्गत सहायक अध्यापक एलटी की सेवा शर्तों को व्यवहृत करने हेतु प्रख्यापित उत्तराखंड अधीनस्थ शिक्षा प्रशिक्षित स्नातक श्रेणी सेवा नियमावली 2014 समय समय पर यह संशोधित होती रही है में कतिपय संशोधन करते हुए उत्तराखंड अधीनस्थ शिक्षा प्रशिक्षित स्नातक श्रेणी संशोधन सेवा नियमावली 2024 प्रख्यापित की गई है। तो यानी कि जो आपके आ, सेवा नियमावली है उसमें जो चेंज किया गया है खासकर आ, कला विषय में, उससे रिलेट करते हुए ये लेटर जारी किया गया है। तो इसका जो बिंदु है दूसरा वाला, उक्त नियमावली की छाया प्रति संलग्न कर प्रेषित करते हुए मुझे यह कहने का निर्देश हुआ है कि माध्यमिक शिक्षा विभाग के अंतर्गत सहायक अध्यापक एलटी के पदों हेतु अपर शिक्षा निदेशक गढ़वाल एवं कुमाऊं मंडल द्वारा आपको प्रेषित किए गए अधियाचन के क्रम में भर्ती की कार्रवाई प्रारंभ करने के साथ साथ एलटी कला के पदों जिन पर माननीय उच्च न्यायालय के आदेश दिनांक 15/5/2022 द्वारा भर्ती निरस्त कर दी गई थी को भी वर्तमान भर्ती प्रक्रिया में शामिल करने का कष्ट करें। तो देखिए यहाँ पर साफ लिखा हुआ है कि इस भर्ती परीक्षा में उन विषयों को, खासकर एलटी कला के जो पद थे जिन पे माननीय उच्च न्यायालय के आदेश 15 मई 2022 को इस भर्ती को निरस्त कर दिया गया था, उन पदों को भी इसमें सम्मिलित करने का आग्रह किया गया है। और ये जो है लेटर आज दिनांक 5 तारीख को जारी किया गया है। ठीक है, तो इस पत्र से ये बात तो साफ हो गई है कि आपका जो भी विज्ञापन है वो जल्द ही आने वाला है, क्योंकि इसमें विभाग अब जो है सक्रिय रूप से अपनी भूमिका दिखा रहा है। I hope अब जल्दी ही आपको एलटी का विज्ञापन मिलने वाला है और आप लोग अपनी तैयारियों को इसी तरीके से जारी रखिएगा, क्योंकि विभाग भी काफ़ी सक्रिय हो गया है इस संबंध में। ठीक है, जो हमारा दूसरा अपडेट है इसमें, वो अपडेट भी आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है।
अशासकीय माध्यमिक विद्यालयों में शिक्षकों की भर्ती से रोक हटा दी गई है, यानी कि अब जो भी ये जो माध्यमिक विद्यालय हैं उनमें जो शिक्षकों की भर्ती पहले होती थी तो पहले जो प्रबंधक स्तर से भर्ती होती थी, प्रबंधक जो होता था वो खुद ही भर्ती का विज्ञापन जारी करते थे, आवेदनों को मांगते थे। किसी भी प्रकार की भर्ती परीक्षा का यहाँ पे आयोजन नहीं होता था। सिर्फ जो आपके डॉक्यूमेंट बेस पर आपकी एक मेरिट बनाई जाती थी और उसमें टॉप सेवन जो आते थे उन्हीं लोगों को इंटरव्यू में बुलाया जाता और उसी से जो है एक आवेदक का चुनाव किया जाता था। लेकिन इस जो प्रक्रिया में कहीं ना कहीं पारदर्शिता की कमी थी और बहुत जगह सुनने में भी आता था कि इस में अपने ही लोगों का चयन किया जाता है। तो इस दिशा में ये काफ़ी समय से मांग उठ रही थी कि अशासकीय जो माध्यमिक विद्यालय इनकी जो भर्ती होती है इनको भी किसी आयोग के द्वारा किया जाए। तो इस बार ये फैसला लिया गया है कि इनको किसी न किसी आयोग के द्वारा माध्यमिक की जितनी भी भर्तियां होंगी शासकीय स्कूलों की, तो वो किसी न किसी आयोग के द्वारा होंगी। तो ये मान लीजिए कि अगर अशासकीय माध्यमिक विद्यालयों में भी भर्ती आयोग के माध्यम से होगी तो इसमें भी ठीक एलटी और प्रवक्ता की तरह ही भर्ती विज्ञापन जारी होगा। इसमें भी एलटी और प्रवक्ता की तरह ही जो है भर्ती परीक्षा का आयोजन किया जाएगा। तो आपको आने वाले समय में एलटी, प्रवक्ता और अशासकीय विद्यालयों के जो शिक्षकों के पद हैं उसमें मौका मिलने जा रहा है। तो आप लोग तैयार हो जाइए क्योंकि जल्दी ही विज्ञप्ति जारी होने वाली है और हो सकता है कि अशासकीय जो माध्यमिक विद्यालय है उनकी भी आपको भर्ती देखने को मिल जाए। तो आज के अंक में हमारा यही अपडेट था। आपको ये अपडेट कैसा लगा कमेंट करके हमें ज़रूर बताइएगा और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। तो आज के अंक में इतना ही, दीजिए मुझे इजाज़त, नमस्कार।